हेलो यद्धिवान आइम स्नेहलाता और मेरा यूट्वी स्वाइल में फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है तो फ्रेंश आप लोग कैसे है मुझे आशा है आप लोग सुरेख्ति थांगे वर प्रेंश आप लोग को मैं पिछले वीडियो में दिखाई तरह किस तरह किस तरह की जगह में मैं रहती हूँ तर चलिये चलते हैं तो फ्रेंड्स यह रहा हम लोग का मेन गेट जहांसे हम लोग अंदर आते हैं और इधर कुछ रूम भी है जिसमें केवल रेंटर हैं और यह सब गारी जो देख रहे हैं यह आंटी लोग का है यह मेरा रूम इधर आगी भी और एक रूम है जहां पर खाली पड़ा है भी भी खाली किये हैं यहां पर है चपाकल नल भी है जहां पर हम लोग कपड़ा दोते हैं परतन सब साप करते हैं और यह चपाकल जो देख रहे हैं यहां पर केवल हम लोग इस चपाकल को जाड़े में यूज़ करते हैं इधर है आंटी लोग का रूम सामान सब ये लोग भी बाहर निकाले हुए हैं क्योंकि अंदर कुछ काम चल रहा है ये है वह लोग का रूम और इधर है आगे सीड़ी जहां से हम लोगों पर चड़ते हैं छत पर जाते हैं कपड़ा सुखाने के लिए या तो शाम में कभी-कभी टहलते हैं वही पर जा करके इधर भी कुछ काम चल रहा है फिलहाल इधर यहां रूम जो देख रहे हैं ये सब खाली पड़ा हुआ है भी यहां पर देख ही सकते हैं यहां कुछ नया बना हुआ है इधर भी नया बना हुआ है यहां जो आप देख रहें ठीक किया हुआ बोरा लगा हुआ है वही से मेरा रूम में पानी चूर रहा था अब ठीक हो गया है इसलिए मैं बहुत खुश हूँ इधर आप देख सकते हैं यह कुछ पवधास भी लगा हुआ है यहां है ओपर छट जाने के लिए सीड़ी यहां पर एक्शुली दो छट है यह है दूसरा छट यही से यही पर खड़े हो करके आप पाहर का नजारा भी देख सकते हैं नीचे जाने की जरुरत भी नहीं पड़ेगी है ना कुछ मज़े की बात अब यही है उपर का छट वाउ क्या आप जानते हैं यही पर आके हम लोग गर्मी में तो यही सब कोई बैठे वे रहते हैं और देर रात तक सूधावा लेते रहते हैं वाते करते रहते हैं यहां पर टंकी भी रगा हुआ है इधर जो दीख रहा है वो तो दुसरों का घर है नाया जो बन रहा है सो फ्रेंस केसी लगा रधी पॉली का भी लैट तो यहां आता है वह हैं सो फ्रेंस आज का वीडियो यहीं तक बन स्काइब